नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी बच्चों का MD Classes की यूट्यूब चैनल में। कैसे हैं आप सभी? ये वीडियो बड़ी महत्वपूर्ण सी होने वाली है क्योंकि आपको ये बताते हुए भी गर्व महसूस हो रहा है कि एक्चुअली में हम लोगों ने क्या करा हुआ है और आप सभी के सहयोग से ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाती हैं। तो सबसे पहले तो ये वीडियो सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे आप अगर एनटीपीसी की परीक्षा दे रहे हैं, ग्रुप डी की परीक्षा दे रहे हैं, S S C, C H S L, M T S या कोई भी परीक्षा दे रहे हैं, तो आप इस वीडियो की जो क्वालिटी है, इस वीडियो में जो आपको कंटेंट बताया जाएगा, इस वीडियो में जो आपके लिए सारी चीजें होंगी वो बड़ी महत्वपूर्ण से होने वाली है। सबसे पहले तो एनटीपीसी की परीक्षा आपके पास जब मई में हुई थी, नौ और दस मई को, उसके बाद आपके दो ही तीन दिन के बाद यानी कि लगभग तेरह तारीख से आप अपने पूरे जो परीक्षा के आंसर की है वो सारी चीजें देख पा रहे थे, अपने पेपर्स को डाउनलोड कर पा रहे थे। लगातार बच्चों को ये कहना आ रहा था कि सर पेपर बड़ा हार्ड आ गया, सारी चीजें बड़ी मुश्किल आ गई, और हमने पूरा का पूरा पेपर एक ही दिन में आप सभी के लिए सॉल्व करा दिया। और आपने ये देखा कि पेपर में सिर्फ कैलकुलेशन थी और बाकी कुछ भी नहीं था। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, आपने टाइम मैनेजमेंट सही से करा हुआ है, तो ये पेपर आपके लिए बड़े आसान थे। जो बड़ी दिक्कत आई बच्चों को वो जीके जीएस में आए थे और हमने ये चीज का पूरा भरोसा था कि जीके जीएस कहीं ना कहीं वही सारी चीजें आई हैं जो कि आपको ऑलरेडी पढ़ाई गई हैं। कुछ एक आध चीज तो नहीं हमेशा ही आनी है क्योंकि जीके जीएस इतना वास्ट है कि आपके लिए सब कुछ पढ़ा पाना वाकई में बड़ा मुश्किल हो पाता, लेकिन जितनी मेहनत करी गई वो बहुत काबिले तारीफ थी और जबरदस्त पूछी गई। रीजनिंग और मैथ में लगभग पूरी चीजें पढ़ाई आई हुई थी, सिर्फ कहीं आपके पास जैसे रीजनिंग में थोड़ी सी पजल आपके पास दे रखी थी जहां पे आपको कैलकुलेशन करना था, लेकिन इतनी भी कठिन नहीं थी। और मैथ्स में आपके पास एस आई और सी आई में थोड़ा आपको समय वेस्ट करना था, लेकिन वहां भी इतना बड़ा कैलकुलेशन आपके पास नहीं था कि आप मुश्किल से उसे कर पाइए। हाँ, नौ मई का सेकंड शिफ्ट थोड़ा सा अच्छा पेपर था जहां पे पैंतीस में से आप तीस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पा रहे थे, बाकी इतने पेपर आसान से कि आप बत्तीस क्वेश्चन को आराम से अटेम्प्ट कर पा रहे थे। बच्चों ये वीडियो लाने में थोड़ा सा समय इसलिए लगा क्योंकि हम ये चाह रहे थे कि पूरे ऑथेंटिक डाटा के साथ आपके सामने लेकर आए और आप वाकई में ये चीज देख पाइए कि MD Classes को आखिर ये चीज क्यों कहा जाता है कि रेलवे में अगर आपको जाना है तो MD Classes पर ही आना है। हमने जीके जीएस जो कि एक वास्ट सेक्शन था, एक जबरदस्त सेक्शन था, लगभग लगभग आपके पास पचास में से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके पास फंसा दिया। और हम आपको आसान क्वेश्चंस नहीं दिखाने वाले कि जो आसान क्वेश्चन परीक्षा में आएंगे। जैसे किसी ने आसान क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि भाई ये बताओ ये कैसे होने वाला है, ये इस, इसके राजा कौन थे, इसका कब सन था, वो तो आप हर कहीं पढ़ते हो, किसी भी किताब में पढ़ लोगे, किसी भी वीडियो में पढ़ लोगे, आपको कोई भी वो टीचर वो चीजें पढ़ा देते हैं जो कि चीजें आसान होती है। असली वो कहलाएगा जो कि आपको अच्छे लेवल के प्रश्न करा रखा और वो आपके पेपर्स में आ रहे होंगे। तो अच्छे लेवल के प्रश्न जब आप जब भी आपको जीके जीएस में कल जब सारी चीजें पढ़ाई जाती थी, जब आपको थ्योरी कराई जाती थी या फिर जब आपको क्वेश्चंस कराया जाता था, उसके बाद जब डिटेल दिया जाता था ना, वो बड़ा फायदेमंद हो पाया। हम आपको दिखाने वाले हैं कि नौ और दस मई की जो परीक्षा थी वो कहां से पूछी गई थी, यानी कितने क्वेश्चंस आपके पास आए थे जो कि MD Classes के मंजिल बैच या MD Classes के फ्री क्लासेस या MD Classes के किसी भी इंडिविजुअल फ्री या पेड से आया हुआ क्वेश्चन है। हम आपके लिए कभी भी चाहे फ्री में पढ़ा रहे हो चाहे पेड में पढ़ा रहे हो, हम कोशिश यही करते हैं कि जिन बच्चे के पास पैसा पेमेंट करने के लिए नहीं भी कोई व्यवस्था या वो नहीं पेमेंट कर पा रहे हैं, तो वो बच्चा भी फ्री में रह के उतनी ही अच्छी तैयारी कर पाए जितना कि पेड बच्चा वाला कर पाता है। बस पेड में हमारे पास ये चीज बढ़िया होती है कि हम चीजों को एक लाइन से पढ़ पा रहे होते हैं, चीजों को एक जगह पे अच्छी तरीके से एक ढंग से देख पा रहे होते हैं और बड़ा शानदार तरीके से हम एकदम टीचर टीचर्स के साथ सारी बातें कर पा रहे होते हैं। ये आपको एक अच्छी सुविधा मिल जाती है।
लेकिन फ्री में भी हमने जी तोड़ मेहनत करी थी और इसका प्रूफ आप सभी बच्चे हो, आप सभी को पता है कि MD Classes ने रेलवे में कितना फोड़ा है। और जब ए एल पी की वैकेंसी आई थी अट्ठारह में, ग्रुप डी की आई थी, एन टी पी सी आ रखी, आर पी एफ आई थी दो हज़ार अट्ठारह में, उसके बाद से जबरदस्त तरीके से आपकी तैयारी कराई है। ये वीडियो दिखाते हुए बड़ा गर्व भी महसूस हो रहा है, कितने सारे क्वेश्चन परीक्षा में पूछे गए थे। सबसे पहले मैं आपको फ्री वाले की दिखा देता हूं, जैसे हमने विजयश्री मैराथन बारह घंटे की कराई थी, इतना बेहतरीन मैराथन, डेढ़ लाख दो लाख से ज्यादा बच्चों ने इस मैराथन को अभी तक देखा हुआ और बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स आया था बच्चा। इतनी जबरदस्त मेहनत हुई थी, पूरा का पूरा एक हफ्ता इस मैराथन पे दिया गया था इसे कंटेंट को तैयार करने के लिए, वो क्वेश्चन आपको देने के लिए जहां से परीक्षा में प्रश्न फंसे। अब आप इस चीज का प्रूफ देख सकते हो कि हर एक चीज आपको पढ़ाई गई थी और यहीं से आपके पास पेपर्स में क्वेश्चन आए थे। ये आपके पास पेड कोर्सेज वाले सेक्शन है जहां पे आपके पास ऐसे क्वेश्चन परीक्षा में आए हुए थे, सारे के सारे, हर एक प्रूफ है। आपने जो भी देखा होगा ना, आप अपने सेक्शन से मिला लीजिएगा कि आपकी परीक्षा में आए थे कि नहीं आए थे। सर इतनी डिटेल से आपको सारी चीजें पढ़ा रहे थे बच्चा कि आपके लिए सब कुछ बड़े आराम से क्लियर हो पा रहा था, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आ रहा था। अब जीके जैसी दिखाने का सबसे बड़ा रीजन ये था कि बच्चों को यही सबसे ज्यादा डर लग रहा था। भाई मैथ्स में तो हर चीज आपने पढ़ी थी, रीजनिंग में तो आपने हर चीज पढ़ी थी, यहां पे आपको लगा कि सर हमने नहीं पढ़ा था, भाई ये नहीं हो पाया, वो नहीं हो पाया। हर एक चीज बच्चा आपने पढ़ा था, दो चार दस चीजें आपके पास नहीं वैसे भी आएंगी, अगर नहीं आएंगी तो पेपर का कोई भी वैल्यू नहीं रह पाता। आप देख रहे हो कितना बेहतरीन तरीके से सब कुछ आपके पास टिहरी बांध के ऊपर क्वेश्चन है वो भी आपको करा दिया गया, जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह के ऊपर क्वेश्चन है आपको वो भी करा दिया गया, आपको रेशियो बताया गया था, आपके लिए रेशियो भी सारी की सारी चीजें आपके पास यहाँ पे करा दी गई। आप यहाँ पे देख भी पाते हो कि एकदम हुबहू वही क्वेश्चन सर ने करा रखा जो कि आपकी परीक्षा में पूछा गया था। हर एक क्वेश्चन जैसे पूरी तरीके से, जैसे आपके पास यहाँ पे बी आर के बारे में पूछा गया था आपने वो भी कर लिया, गवर्नर जनरल के बारे में पूछा गया वो भी कर लिया, मिट्टी के बारे में आपके पास पूछा गया था वो भी आपने कर लिया, टिहरी बांध के बारे में आपके पास पूछा गया था बच्चा आपको वो भी करा दिया गया, सारे कहां कहां पे आपको ये भी चीज कराई गई थी। सर एक क्वेश्चन जितना भी हो सकता था आपके पास वो सारे के सारे क्वेश्चंस करा दिए गए थे, कुछ भी ऐसा था जो नहीं बचा रह गया। इसके अलावा आपके पास मैथ की भी, मैथ तो पूरी पूरी आपके पास पता है, जिन बच्चों ने दिया है उनको पता है कि मैथ तो पूरी ही पूरी फंस रही है, रीजनिंग भी पूरी फंस रही है, बस थोड़ा सा डिजिट तो आगे पीछे आने और कैलकुलेशन भी आपके पास थोड़ी सी आगे पीछे आने वाली है। तो लगभग लगभग हर एक पेपर आपके पास फंसा गया। और ये सिर्फ पेड क्लासेस की बात नहीं है, ये फ्री की भी बात है कि जो फ्री में हमने आपको पूरा का पूरा पूरा पेपर फंसा दिया। और ये गर्व की भी बात है MD Classes के लिए और आपके लिए भी गर्व की बात है कि आप ऐसे इंस्टीट्यूट से जुड़े हैं, ऐसी संस्था के साथ बच्चा जुड़े हो कि जहां से आपके पास क्वेश्चन पेपर में आते हैं। हमारा एक ही टारगेट होता है कि हम अपने कंटेंट पे इतना ज्यादा फोकस करें, इतना बढ़िया कंटेंट दे कि किसी भी तरीके की बाहरी चीजों से दूर रह के हम सिर्फ आपको पढ़ाते पढ़ाते ही अपना काम करें और आपके पास जो वो प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा रहे होंगे तो आप गर्व से कह पाओ कि हाँ मैंने ये क्वेश्चन पढ़ा हुआ था और MD Classes से हमने ये क्वेश्चन पढ़ा था, पेपर में फंस गया। मंजिल बैच जब हम लेकर आए थे तो आपके लिए पच्चीस मॉक टेस्ट हमने वहां पे कराया था। अब उसी मंजिल बैच में हम दस और एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट दे रहे हैं और उसकी प्राइस पहले से भी कम कर दिया है कि दो सौ उनचास से ये सिर्फ एक सौ निन्यानवे में भी है। क्योंकि देखो प्रैक्टिस बड़ी शानदार करनी है, अगर प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे ना तो नए प्रश्नों के लिए आपके पास समय ही नहीं बचेगा या कैलकुलेशन के लिए आपके पास समय ही नहीं बचेगा, और ये बात आप भी जानते होगे। तो आपको प्रैक्टिस करनी है। तो अगर आप नए बच्चे हो गए और मंजिल को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको छत्तीस मॉक टेस्ट मिलेंगे।
ऐसे मॉक टेस्ट जो MD Classes की टीम ने बनाया है, ऐसे मॉक टेस्ट जिसका वीडियो सोल्यूशन भी आपको मिलेगा, ऐसे मॉक टेस्ट जो अच्छे लेवल के होंगे, ऐसे मॉक टेस्ट जिससे एग्जाम में क्वेश्चन फंसेंगे वो आपको मिलेंगे छत्तीस मॉक टेस्ट। थ्योरी क्लासेस मिलेंगी जब हम वीडियो सोल्यूशन कराएंगे। मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपको चैप्टर से नहीं समझ में, आप उस वहां से रिवाइज कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको क्विजेज मिल जाएंगी ताकि आप सारे क्वेश्चंस को देख पाइए। स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, ई बुक्स मिल जाएगा, बहुत सारी सुविधाएं मिलने वाली हैं। प्राइस सिर्फ वन नाइनटी नाइन रखा गया है मंजिल बैच की। अभी भी अगर आप नए होंगे और आपको अगर इतने प्रूफ कम है तो बताइएगा, और भी प्रूफ आपके लिए ले आएंगे। सिर्फ हम अब प्रूफ खोजने में समय वेस्ट नहीं कर रहे, हम अब समय इस चीज में लगा रहे हैं कि अगला जो लेवल टू थ्री फाइव आ रहा है इसके लिए जब हम पच्चीस तारीख से दस नए मॉक टेस्ट शुरुआत कर रहे होंगे अपने मंजिल बैच में, तो हम वहां पे बच्चों को कैसे बेहतर क्वालिटी दे पाएंगे, कैसे जबरदस्त क्वालिटी दे पाएंगे कि बच्चा बस कहे वाह मजा आ गया सर, ऐसी फीलिंग आपके पास आनी चाहिए। तो मुझे विश्वास है कि MD Classes से जुड़ के आप सभी को बड़ा आनंद आ रहा होगा और ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं जो परीक्षा में सीधे सीधे फंस फंस रहे हैं। और चाहे रीजनिंग हो, चाहे जीके जैसा हो, चाहे मैथ्स हो, आपके पास सिर्फ एक ही नाम होना चाहिए, MD Classes. लेकिन अब इसे और भी दूर पहुंचाना, और भी आगे पहुंचाना, और भी कई सारे लोगों तक पहुंचाना है। कोशिश करिए कि आपके पास जितना भी बच्चा है, अगर वो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हर एग्जाम में आप अपने पांव फैलाएं और आपको अच्छे कंटेंट, बेहतर कंटेंट एक जबरदस्त टीम के साथ देखने की कोशिश करें। हमेशा आपको ऑथेंटिक डाटा ही दिखाने की कोशिश करिए, वही डाटा पे बात करा जो कि आपके पास सही डाटा है, और हमेशा वही चीज दिखाइए जो आपके लिए वाकई में जरूरी है। अगर आप भी नए हैं और जुड़ना चाहते हैं मंजिल बैच से, अपनी अपने मुकाम को पाना चाहते हैं, तो आज ही ज्वाइन करिए। MD Classes के लाया द्वारा लाया गया सत्ताईस हजार से ज्यादा बच्चों के द्वारा एनरोल करा गया मंजिल बैच। इस छोटी सी वीडियो को देखिएगा, आपको पूरी जानकारी मिलने वाला। और अगर आप भी स्टूडियो यहाँ पे स्टूडेंट हैं MD Classes के, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कंटेंट कैसा लगता है, चाहे मैथ्स का, चाहे रीजनिंग का है, चाहे जीके जीएस का, और आपको सारी की सारी क्लासेस कैसा लगता है और क्लास में क्या क्वेश्चन जो पढ़ाए जा रहे हैं वो आपके एग्जाम में फंस रहे हैं कि नहीं फंस रहे हैं। Thank you so much. नमस्कार दोस्तों, MD Classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्या आपकी भी लेवल टू थ्री फाइव में परीक्षा होने वाली है? अगर हाँ, तो आपने ये चीज जरूर देखा होगा कि LEVEL फोर और सिक्स में प्रैक्टिस कितनी महत्वपूर्ण थी, क्योंकि पेपर तो आपका आसान था लेकिन कैलकुलेटिव था और आपके पास समय ही नहीं बच रहा था कि आप उस कैलकुलेशन को कर पाइए, जिसकी वजह से आपने अपना पूरा पेपर लगभग लगभग खराब कर दिया था। प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी होती है किसी भी परीक्षा के लिए, और इसी चीज को देखते हुए हमने लॉन्च किया था रैंकर्स टू पॉइंट ओ, जिसका नाम था मंजिल बैच। सत्ताईस हजार से ज्यादा बच्चों ने इसमें एनरोलमेंट करा था, पच्चीस से ज्यादा free mock test, e books आपके पास क्विजेज यहाँ पे देखने को मिले थे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक अच्छे लेवल का मॉक टेस्ट आपके सामने रखा हुआ था। बच्चों की लगातार डिमांड को देखते हुए मंजिल बैच को फिर से रीओपन करा जा रहा है और एक बड़ी खुशखबरी यह भी है कि मंजिल बैच में जिन बच्चों ने एडमिशन लिया उन्हें दस फ्री एक्स्ट्रा टेस्ट दिए जा रहे होंगे, जो कि लेवल टू थ्री फाइव के ऊपर बनाए जा रहे हैं लेवल फोर और सिक्स को देखकर। इसके अलावा जिन बच्चों ने ज्वाइन नहीं करा उन्हें कुल मिला के पच्चीस और दस पैंतीस मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आपको रिवीजन टेस्ट भी मिलेंगे, यानी कि जितने मॉक टेस्ट हमने करा रखे उसके ऊपर भी रिवीजन टेस्ट देखने को मिलेंगे। क्या क्या खासियत है हम इस वीडियो के थ्रू पूरा का पूरा समझेंगे। सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना होगा और MD Classes की ऑफिशियल ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना होगा। इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहां पे अपना नाम, मोबाइल नंबर सब कुछ डाल के आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
आपको पेड कोर्स में जाना पड़ेगा, वहां पे मंजिल बैच को आपको दूसरे नंबर पे दिखाई देगा, वहां से बाई कर लेना रहेगा। हमने ऑलरेडी बाई कर रखा तो हमें व्यू का ऑप्शन दिख रहा है और हम जिस पे जैसे ही क्लिक करेंगे, सबसे पहले मैं आपको टेस्ट वाले सेक्शन पे दिखा देता हूं कि कितने टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको मंजिल बैच स्पेशल पच्चीस मॉक टेस्ट देखने को मिलना है, जो कि अब नाम बदल के छत्तीस मॉक टेस्ट भी हो जाएगा। इसमें आपको हर एक टेस्ट मिलता है और उसके बदल में जब आपको पूरा सोल्यूशन करा देते हैं तो टेस्ट का प्रिंटेबल फॉर्म भी हम आपको दे देते हैं कि आप अपने जाके प्रिंट करा के उसका रिवीजन कर सकते हैं, अच्छे क्वेश्चंस को नोट कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बहुत ही शानदार कर सकते हैं और प्रैक्टिस को जबरदस्त कर सकते हैं। जो आपके पास दस और मॉक टेस्ट आ रहे होंगे वो एकदम अच्छे लेवल के बनाए जा रहे हैं, जैसा कि हम ऑलरेडी मंजिल में दिया आ रहे थे और बेहतर कर रहे थे। तो अगर आपने अभी तक का मंजिल बैच नहीं ज्वाइन करा होगा तो इस मॉक टेस्ट का लाइव वीडियो सोल्यूशन, साथ ही साथ सभी थ्योरी क्लासेस की रिकॉर्डेड, ये सब कुछ पच्चीस तारीख से फिर से शुरुआत हो रहा है। तो तुरंत ज्वाइन करिए मंजिल बैच के पुराने और जबरदस्त प्राइस पे, जो कि सिर्फ और सिर्फ एक सौ निन्यानवे होगा। और आपको इसमें ऐसे टेस्ट बच्चे देखने को मिलते हैं, हमें बिल्कुल भी आपको प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है। आपने देखा कि बहुत सारे ऐसे प्रश्न थे जो कि हूबहू मंजिल की तरफ से ही आए थे, यानी कि पूरा का पूरा आपके क्वेश्चन यहाँ पे फंस रहे थे, वो सब कुछ आप यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सब कुछ आपको सिर्फ एक सौ निन्यानवे में मिलेगा। तो पेड कोर्सेज वाले सेक्शन में जाइए, यहां पे बाई now का ऑप्शन दिखेगा मंजिल के सामने ही, आप बाई now कर लीजिएगा। एक सौ निन्यानवे का पेमेंट आप Google Pay, PhonePe, U P I, credit card, debit card कहीं से भी कर सकते हैं। और पच्चीस तारीख से शुरू हो रहा है मॉक टेस्ट की अपनी शुरुआत दमदार कर सकते हैं और जबरदस्त कर सकते हैं। Thank you so much, thank you all of you.